नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजेंद्र प्रसाद और इस समय आप मेरे चैनल RAJPHOTOTECH को देख रहे हैं। इस एपिसोड में हम लोग सीखेंगे कि कैसे Lightroom में White balance किया जा सकता है।
डिजिटल फोटोग्राफी में White balance का मतलब है कि इमेज के कलर को इस तरह एडजस्ट किया जाए कि वह नेचुरल लगे। वास्तव में हम इसमें कलर को एडजस्ट कर इमेज के कलर कास्ट को दूर करते हैं ताकि वह वैसा दिखे जैसा कि हमने उसे खींचते समय देखा था। आखिर हमें ऐसा क्यों करना पड़ता है? क्योंकि अलग-अलग लाइट सोर्सेस जैसे सन, लाइट बल्ब, फ्लैश लाइट से प्योर व्हाइट कलर की लाइट नहीं निकलती। जब हम डिफरेंट कलर के लाइट को देखते हैं तो हमारा मस्तिष्क उनके कलर टेम्परेचर को एडजस्ट कर देता है, इसलिए वे हमें एक समान लगते हैं। इसलिए अगर आप एक वाइट पेपर के सीट को बाहर धूप में देखें या कमरे के अंदर देखें, वह हमें वाइट ही दिखती है। पर अधिकांश लोग यह नहीं समझते कि सनलाइट और कमरे के अंदर के टंगस्टन लाइट के कलर टेम्परेचर में जमीन आसमान का अंतर रहता है, जिसे डिजिटल कैमरा का सेंसर पकड़ लेता है। इसलिए हमें उसे ठीक करना ही पड़ता है और यही तो वाइट बैलेंसिंग है। White balance एडजस्ट करने के लिए Lightroom में कई टूल्स हैं। ये कैसे काम करते हैं इसे देखने के लिए मैंने डेवलप मॉड्यूल में एक इमेज को खोल रखा है। बेसिक डेवलपमेंट पैनल के ऊपर आपको कई तरह के वाइट बैलेंसिंग टूल्स मिलते हैं। सबसे पहले हमें यह White balance का ऑप्शन मिलता है। इस डबल एरो को क्लिक करें, आपके सामने वाइट बैलेंसिंग के ऑप्शंस की एक लिस्ट खुल जाएगी और ये ऑप्शंस इमेज के फाइल फॉर्मेट के अनुसार बदलते रहते हैं। अगर आपकी इमेज रॉ फाइल फॉर्मेट में है तो आपको यहाँ White balance के वही ऑप्शंस मिलेंगे जो आपको कैमरे में मिलते हैं। यह इमेज रॉ फॉर्मेट में है, इसलिए यहाँ आपको वही ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं जो कैमरे के अंदर दिखते हैं। आपको शायद यह जानकर आश्चर्य हो कि अगर आप रॉ फॉर्मेट में फोटो खींच रहे हों तो आपको White balance कैमरे में सेट करने की कोई ज़रूरत नहीं, आप उसे यहाँ सेट कर सकते हैं। आप ड्रॉप डाउन मेनू में से सही ऑप्शन को चुन लें, आपके इमेज की White balance ठीक हो जाएगी। यह इमेज टंगस्टन लाइट में ली गई है, इसलिए मैं टंगस्टन चुन रहा हूं और आप देखें कि इमेज का कलर बैलेंस एक ही कलर में ठीक हो गया है। आप यहां ऑटो पर क्लिक करके भी अपने इमेज की वाइट बैलेंसिंग सही कर सकते हैं।
अब मैं एक जेपेग इमेज को खोल रहा हूँ ताकि आप उसके व्हाइट बैलेंसिंग के अंतर को देख सकें और समझ सकें। यह एक जेपेग फाइल है। अब White balance के मेनू को खोलें। यहाँ आपको बस तीन ऑप्शंस दिखेंगे, एज शॉर्ट, ऑटो और कस्टम। आप ऑटो पर क्लिक करके देखें और आप पाएंगे कि White balance ठीक नहीं हुआ है, क्योंकि जेपेग इमेज में White balance करेक्ट करने के पर्याप्त डाटा नहीं रहते हैं। इसलिए अब हम दूसरे टूल्स की मदद से इसके White balance को सही करेंगे। White balance को ठीक करने का दूसरा तरीका है टेम्परेचर स्लाइडर का इस्तेमाल कर उसके कलर कास्ट को हटाना। आप इस टेम्परेचर स्लाइडर को बाईं ओर खिसकाकर अपने इमेज में एक ब्लू टिंट दे सकते हैं या दाहिनी तरफ खिसकाकर उसे येलो टिंट दे सकते हैं, जैसा कि मैं आपको यहाँ इमेज ठीक करके दिखा रहा हूँ। आप इस टिंट स्लाइडर को दाहिनी तरफ खिसकाकर ग्रीन टिंट को हटाने के लिए मैजेंटा टिंट ऐड कर सकते हैं या बाईं ओर खिसकाकर इमेज में ग्रीन टिंट ऐड कर सकते हैं और मैजेंटा के टिंट को खत्म कर सकते हैं। अब मैं पहले खोले हुए रॉ इमेज के White balance को टेम्परेचर स्लाइडर्स की सहायता से ठीक करके आपको दिखा रहा हूं। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप कृपया इसे अभी सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकॉन को दबा दें ताकि आपको नए ट्यूटोरियल्स की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। White balance ठीक करने का तीसरा तरीका White balance सेलेक्टर का इस्तेमाल करना है। इस टूल पर क्लिक करके इसे सेलेक्ट कर लें या आप इसके शॉर्टकट एम को भी इस्तेमाल में ला सकते हैं। इमेज के नीचे White balance टूल के कुछ ऑप्शंस होते हैं जिससे इसका इस्तेमाल आसान हो जाता है। मैं सलाह दूंगा कि आप ऑटो डिसमिस को डीसेलेक्ट कर दें। अगर यह इनेबल्ड रहेगा तो एक बार इस टूल का इस्तेमाल करने के बाद यह अपने स्थान पर चला जाएगा, जिससे कि बार-बार इसको आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा, जो कि असुविधाजनक होता है। अगर आप शो लूप को क्लिक कर देंगे तो आपको माउस कर्सर के नीचे फाइव इंटू फाइव की एक कलर ग्रिड दिखेगी, जिससे आप इमेज के उस कलर को चुन सकते हैं जिस पर क्लिक करके आप White balance को ठीक करेंगे। ग्रिड के साइज को आप स्केल ऑप्शन से बड़ा या छोटा कर सकते हैं। कलर टारगेट के नीचे चुने हुए पिक्सल्स के आरजीबी वैल्यू दिखाई देते हैं। इससे आपको यह पता लग सकता है कि पिक्सल का कलर न्यूट्रल है या नहीं। अगर किसी पॉइंट का आरजीबी परसेंटेज बराबर है तो वह न्यूट्रल होगा, पर यदि ऐसा नहीं है तो उस पिक्सल में कोई कलर कास्ट है।
White balance selector से आप इमेज के उस स्थान को चुनें जिसे आप समझते हैं कि वह न्यूट्रल ग्रे होगा। इसके लिए आप आरजीबी परसेंट की मदद ले सकते हैं। इसी कारण स्टूडियो में कुछ फोटोग्राफर एक छोटा ग्रे कार्ड रख देते हैं ताकि उस पर प्रोसेसिंग के समय क्लिक कर White balance को सही किया जा सके। जब आप ऐसा करते हैं तो Lightroom इमेज के कलर को ऐसे एडजस्ट करता है कि वह स्थान न्यूट्रल ग्रे हो जाए और ऐसा होते ही पूरे इमेज की कलर बैलेंस्ड हो जाती है। आप White balance सेलेक्टर को इमेज के कई डिफरेंट जगह पर क्लिक करके उसका प्रभाव देखें और सही जगह चुन लें जो आपको सही लगता है। अब आपको मैं दूसरे इमेज पर भी इस टूल का प्रयोग करके दिखा रहा हूं। आपको यह जानकारी होनी चाहिए कि किसी इमेज की White balance सब्जेक्टिव होती है। ऐसी कोई भी वैल्यू नहीं होती जिसे आप सही कह सकें। आपको कई ऐसे रिजल्ट मिल सकते हैं जो आपको अच्छे लगते हैं, इसलिए उनमें से किसी एक को चुन लें। ज्यादातर लोग अपनी तस्वीर में थोड़ा वार्म टोन पसंद करते हैं क्योंकि आंखों को वार्म टोन कूल टोन की अपेक्षा बेहतर लगता है। आशा है आपको यह tutorial पसंद आया होगा। अब मुझे आज्ञा दें, अगले tutorial में आपसे फिर मुलाकात होगी। आपका दिन मंगलमय हो।
आशा है ये tutorial आपको पसंद आया होगा। अगर आप इसी तरह के इंटरेस्टिंग ट्यूटोरियल्स देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और नए वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए कृपया बेल आइकॉन को दबा दें। इस अंक में इतना ही। अब नए वीडियो के साथ मैं आपसे फिर मिलूंगा। तब तक के लिए हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। Good bye for now.